मुंबई स्थीत मलाड पूर्व के सदावी भूबा मैदान में महा शिवरात्री पर संतपाक वेद मूर्ती श्री गौरक्षनात गुरुजी है श्री श्री गुरुजी द्वारा एक हजार आथ शिवलिंग की सामोहिक पूजा की गई विगत 21 पर्षों से श्री शिव पार्थिव एश्वर पूजा समीती द्वारा प्रतिवर्ष महा शिवरात्री के महा पर्वपर एक हजार आठ दमपत्यों द्वारा सारवजनिक रूप से भगवार शिव जी के पार्थिव शिवलिंग का पूजन किया जाता है इतनी शुद्ध पद्धती से ये पूजा संपूर्ण भारत में या यह कहा जाए कि संपूर्ण दिश्व में केवल एक जगह पर होती है प्रातहकार ब्रह्म मूरत पर 5-9 बजे तक तथा सायकार्मे प्रदोशकार्मे 5-9 तक ये पूजन कारियन चलता है ये शिव पार्थिवे सर पूजा समिती विगत 20 वरसों से ये कारे करती चली आई है कुरार विलेज में और हमारा एक स्लोगन है देव देश और धर्म के लिए ये हमारा कारे है और हर एक समाज के तपके के हर एक लोगों का यहां पर एक सामोहिक पूजन होना चाहिए यही हमारा एक स्यूपार्थिसर पूजा समीते का एक उद्देश है ये पूजा घोर में जो है दो बैच में होती है सुबह 5-7 और साम को दो बैच में होती है और करीब करीब जो है इसमें 22-23 लोग ऐसे पूजा करने के लिए बैठते हैं और करीब करीब कुरार अन्य समाज जो हिंदू समाज है लगभग 10,000 की संख्या लोग यहां आके प्रसाद भी लेते हैं और इस पूजा को देखते हैं तो यह हमारा माध्यम है पूजा करने का औ और बैच देते हैं और उनको समय देते हैं और उसी हिसाब से आते हैं लगभग 2003 से हमारा यह पूजा चालू है जो है कैसे कल्पनाई की इस तरह करना चाहिए ताकी कल्पना मतलब जैसे मंदीरों में लोग जाते हैं भीडभाड होता है मतलब मंत्रों चारण भी बरोबर न नहीं हो पाता है तो हमने यह गुरुजी हमारे जो हैं एक दिन ऐसे चर्चा हुई गुरुजी से तो बोले कि हम एक सामोहिक आयोजन करते हैं तब से यह कल्पनाई और हम लोग ने शुरुवात किया आज के कारेकरण के बारे में सबसे पहले में बताना चाहूंगा कि पू पूरा का पूरा श्रेज आता है हमारे वेदमूर्ती गोरुक्षनाद गुरुजी को और अगर आप इनको आप सोचिल मेड़ा पर सर्च करोगे तो स्री स्रीक गुरुजी के नाम से यह बहुत ही ज्यादा प्रचलीत है और हमारा एक भाग्य रहा है कि गुरुजी के आशि क्लास पाइदा हुआ एंकुम थारे का शीलिंग बनाए इस word इस लोग पूर आपड़ा इस तो घर से लोग के माध्यम से तदा शिव पार्थिवेश्वर पूजा समीदी के माध्यम से विगत 20 वर्षों से शुद्ध वैदिक पद्धदी से पूजा करवाई जाते हैं यहां की विशेषता यह है कि शिव पार्थिव पिंडी जो बनती है वो प्रत्य को अलग-अलग दी जाती है और ज उसकी जो विशेष्टा है उसी पद्धदी से उसमें कुछ भी मिलाया नहीं जाता है केवल मिट्टी के द्वारा ही वो पिंडी बनाई जाती है उसका पूजन किया जाता है लगता है कि इस तरह के कारेकरम और होना चाहिए बिलकुल होने चाहिए ज्यादा से ज्यादा होन और वेदमूर्ती गोरक्षनाद गुर जी जो संस्था पके समीति के और आप उपाद द्यक्षए है यह सब लोग मिला के यह प्रयत्न करते रहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हम पहुंचे क्योंकि मुंबई जैसे शहरों में शुद्ध पद्धती से पूजा कर प्रया से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे ज्यादा से ज्यादा स्थानों पर इसका आयोजन किया जाए यह सामुहिक स्वरूप से कारिक्रम होते आ रहा है और यह विशेश रूप से लोगों की श्रद्धा भक्ती और भक्तों का कारिक्रम बनना चाहिए था य रात को बारा बजे तक सभी शिव भक्त यहां पर आते रहते हैं मेरे पिता जी की इच्छा थी या उनका कहिना था कि भगवान शिव जी की पूजा चारो प्रहर पे होनी चाहिए और सामुईक स्वरुप में होनी चाहिए शासरों में उसका वर्णन ऐसा है इस प्रकार से है कि शिव जी का पूजा सबसे महत्व पूर्ण है प्रदोश में उससे भी जादा महत्व पूर्ण है शिवरात्री में उससे भी अधिक उसका महत्व है अधिक अधिक महत्व जो है और जादा महत्व चारो प्रहरों का है शिवरात्री में चार प्रहर ये पूजा होने से मगर इन सब का पूजन का फल यदि मिलता है तो चारो प्रहरों में सामुहिक स्वरुप से मट्टी के शिवलिंग का पूजन करने का सामोहिक रुद्राभिशेक जो है वही शिवजी का आत्म स्वरुप लिंग पूजन वह सामोहिक स्वरुप से करने से एक साथ जो उर्जा आती है वह सभी प्राणी मात्राओं के लिए जगत के कल्यान के लिए बहुत प्रभावशाली बनता है अवश्य यह हम करते रहेंगे अश्टप्रकृती की यहाँ पे हम लोगों ने पूजा के स्वरुप में स्थापना की हुई है हर पूजा में अश्टप्रकृती भगवान शिव का पूजन किया जाता है सबका मंगल हो सबका सुख समाधान हो और सभी को देश के प्रती धर्म के प्रती जो जागृत्ता हुई है वो निरंतर अखंडर है झाले झाले जाग जाता है